तीसरा दिन अगर देखा जाए आपके प्रचार का तो इस तीसरे दिन में आप भोपाल स्थानीय इलाकों में ज़्यादा गई हैं।
बिल्कुल। आनंद आया, जनता एकदम साथ में है, उनका मनोबल बढ़ा हुआ है और हर कोई कहता है कि दीदी जैसे ही आपकी नाम की घोषणा हुई है हमारा उत्साह कई गुना हो गया है, कई गुना बढ़ गया है। महिलाएँ तो बहुत खुश हैं। आज मुझे बच्चियों ने अपना एक पूरा प्रारूप दिया कि भोपाल कैसा, हमारा भोपाल कैसा होना चाहिए। बच्चियों ने अपनी समस्याएँ भी बताई, उन्होंने वचन भी दिया है और महिलाएँ बहुत उत्साहित हैं। बाकी सब तो उत्साहित हैं ही, लेकिन महिलाओं को ऐसा लगा कि बोला उन्होंने भी कि दीदी पहली बार ऐसा हुआ कि कोई महिला प्रत्याशी को ये महिला को प्रत्याशी बनाया गया, तो हम लोग तो ऐसा लग रहा है जैसे हम ही खड़े हैं। तो बहुत अच्छा लग रहा है।
अभी तक साध्वी के तौर पे आपको जानते थे, लेकिन अब एक राजनेता के रूप में भी लोग आपको देख रहे होंगे, तो क्या कुछ उम्मीदें अब आपसे आपको लगता है बढ़ गई हैं महिलाओं को खास तौर से?
बिल्कुल, सभी को, बच्चियाँ, छोटी-छोटी बच्चियाँ भी आई हैं, उनको भी लग रहा है कि हमारी बात सुनने वाला कोई आ रहा है। उन्हें भी लग रहा है, महिलाओं को लग रहा है कि हमारी समस्याओं को सुनने वाला, हमारे, हमारे साथ हिल-मिल के कोई रहने वाला हमारे साथ आ रहा है। और बहुत अच्छे स्वरूप में सब आ रहा है, बहुत अच्छा रिस्पांस है जनता को, बहुत उत्साही है जनता। और सबसे बड़ी बात कि जो कांग्रेस ने इतनी दुर्दशा की है हमारी और जो षड्यंत्र किया है, भगवा को आतंकवाद कहा है, हिंदुत्व को आतंकवाद कहा है, इस सब की पीड़ा भी लोगों के मन में है, वो भी प्रकट हो रही है।
इसी से जुड़ा हुआ सवाल भी था मेरा साध्वी जी की जब बाबरी की बात आती है, ढांचा गिराने की बात आती है, आप भी शामिल थे, आप कह रहे हैं कि आपको उसका कोई अफसोस है इस बात का ज़रा सा भी?
किस चीज़ का
ढांचे गिरा, ढांचा जो गिरा उसका
ढांचा गिराने का अफसोस क्यों होगा? ढांचा गिराने का तो पहले तो हम गर्व करते हैं। बिल्कुल।
कोई इसका वो, वो एहसास?
क्यों भाई, हमारे, हमारे प्रभु राम जी के मंदिर पे अपशिष्ट पदार्थ थे, हमने उनको हटा दिए। हम गर्व करते हैं इस बात पे, हमारे देश का स्वाभिमान जागा है। हम प्रभु राम जी का भव्य मंदिर भी बनाएंगे।
कब बनेगा मंदिर? क्या आप भी वहाँ जाएंगे अगर बनता है तो? ये बड़ा एक सवाल है क्योंकि पाँच साल पहले मोदी जी ने कहा था।
नहीं, नहीं, समय देखो, सत्तर वर्षों में उन्होंने क्या हालत की है देश की, और हमारे देव स्थान भी सुरक्षित नहीं हो पाए हैं। हिंदुओं ने इकट्ठे होकर के, एकत्रित होकर के स्वाभिमान को फिर से जागृत किया है, ढांचा तोड़ करके। अब और भव्य मंदिर बना करके हम आराधना करेंगे, उनकी आनंद पाएंगे।
ये चुनाव प्रचार में जब आप निकलेंगी राम मंदिर का मुद्दा रहेगा आपके उसमें एजेंडे में?
नहीं, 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 हमारे मैनिफेस्टो में है, भारतीय जनता पार्टी के मैनिफेस्टो में है ये चीज़। और निश्चित ये हमारे लिए राजनीतिक विषय नहीं है। सन्यासी हूँ और धर्म पे चलने वाली भाजपा है, बिल्कुल हम ये कार्य करेंगे ही। हमारे देश में राम जी का मंदिर नहीं बनेगा तो कहाँ बनेगा?
बहुत उनसे बात करने के लिए थी साध्वी प्रज्ञा ठाकुर, जिन्होंने बातचीत की है। आज चुनाव प्रचार के दौरान भोपाल के गुफा मंदिर इलाके में पहुंची थी और साफ तौर पर कहा है कि इस बार चुनाव प्रचार के दौरान उनके एजेंडे पर राम मंदिर साफ तौर पर रहने जा रहा है। बड़ी बात उन्होंने कही है कि जो विवादित ढांचा गिरा है उसको गिराने का उन्हें तनक भी अफसोस नहीं है।